हेलो यूट्यूब फैमिली, आप देख रहे हैं Jordan Gardening World. आपका मेरे गार्डनिंग चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारे आसपास कई ऐसे पेड़ पौधे हैं जिसका उपयोग आयुर्वेदिक दवाई बनाने के लिए किया जाता है। आज के वीडियो में मैं आपसे एक ऐसे ही आयुर्वेदिक पौधे के बारे में बात करूंगी। दोस्तों, ये अरंडी का पौधा है जिसे अंग्रेजी में Castor Oil Plant कहा जाता है। अरंडी के बीजों, टहनियों और पत्तियों में कई प्रकार के पोषक तत्व पाए जाते हैं। अरंडी के बीजों से ऑयल निकाला जाता है। इसके बीज कैसे होते हैं ये मैं आपको वीडियो में आगे दिखाऊंगी। अरंडी के पत्ते के काफ़ी फ़ायदे और नुकसान भी है जो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। घर पर अरंडी के पत्ते का यूज जल्दी घाव भरने के लिए किया जाता है। अरंडी के पत्तों में ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो जल्दी घाव भरने में सहायता करते हैं। इसके पत्तों को सूजन कम करने के लिए भी यूज किया जाता है। अरंडी के पत्ते का उपयोग कब्ज़ की समस्या को भी दूर करता है। कब्ज की समस्या में अरंडी के पत्तों का उपयोग करने से पहले आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। अरंडी के पौधे काफ़ी ऊंचे होते हैं, लगभग आठ फीट के होते ही हैं। इसके तने कमज़ोर होती है। इसके फूल इस तरह के गुच्छों में आती है जो पीले रंग के दिखाई देती है। ये अरंडी का फल है जो अभी ठीक से पका नहीं है। फल पकने के बाद इनमें से ही बीज निकलते हैं जिससे ऑयल निकाला जाता है। इसके बीज इस तरह के दिखाई देते हैं। अरंडी के बीज में विटामिन ई, मिनरल्स, प्रोटीन और ओमेगा सिक्स जैसे तत्व पाए जाते हैं। कैस्टर ऑयल के फ़ायदे भी काफ़ी होते हैं। अरंडी के पत्ते आपकी कई समस्याओं को दूर करने में कारगर होते हैं। इसकी तासीर बहुत गर्म होती है। इसके साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। अरंडी के पत्तों का यूज करने से पहले आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो please like, share and subscribe. मिलते हैं किसी नए वीडियो में। Bye bye friends.